Den Networks लिमिटेड ने फाइनेंशियल ईयर तेईस चौबीस के क्वार्टर वन के फाइनेंशियल रिजल्ट को पब्लिश कर दिया है। ये इस कंपनी का कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल रिजल्ट है और यहाँ सारे फिगर मिलियन में बताए गए हैं। मैं आपको फिगर्स को करोड़ में कन्वर्ट कर बताऊंगा except earning per share. Quarter one में रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन दो सौ तिहत्तर करोड़ है, जो प्रीवियस क्वार्टर में ये दो सौ बिरासी करोड़ था और प्रीवियस ईयर क्यू वन में दो सौ तिरासी करोड़ था। तो रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशंस में ईयर ऑन ईयर बेसिस पर 3.6% का डिक्रीज दिख रहा है और सिक्वेंशियल भी इसमें 3.4% की कमी ही हुई है। क्वार्टर वन में टोटल इनकम 323 करोड़ है, जो प्रीवियस क्वार्टर में 310 करोड़ था और प्रीवियस ईयर की क्यू वन में ये दो सौ सत्तासी करोड़ था। तो टोटल रेवेन्यू में ईयर ऑन ईयर बेसिस पर लगभग 12% का इंक्रीज हुआ है और सिक्वेंशियली भी इसमें 4% की बढ़त हुई है। टोटल रेवेन्यू में बढ़त की वजह है अदर इनकम। आप देखिए क्वार्टर वन में अदर इनकम लगभग 50 करोड़ के आसपास है, जो प्रीवियस क्वार्टर में ये 27 करोड़ था और प्रीवियस ईयर के क्यू वन में तो ये मात्र 4 करोड़ के आसपास था। तो ये जो टोटल रेवेन्यू में आपको इंक्रीज दिख रहा है ये अदर इनकम की वजह से ही है। क्वार्टर वन में प्रॉफिट बिफोर टैक्स बावन करोड़ है, जो प्रीवियस क्वार्टर में ये साढ़े तैंतीस करोड़ था और प्रीवियस ईयर क्यू वन में ये तेरह करोड़ था। तो प्रॉफिट बिफोर टैक्स में ईयर ऑन ईयर बेसिस पर लगभग दो सौ निन्यानवे परसेंट की बढ़त दिख रही है और सिक्वेंशियली भी इसमें पचपन परसेंट का इंक्रीज हुआ है और इसकी वजह अदर इनकम ही है, ये रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशंस की वजह से नहीं है। क्वार्टर वन में प्रॉफिट आफ्टर टैक्स या नेट प्रॉफिट बयालीस करोड़ है, जो प्रीवियस क्वार्टर में ये एक सौ छब्बीस करोड़ था और प्रीवियस ईयर के क्यू वन में ये लगभग तेरह करोड़ था। तो नेट प्रॉफिट में ईयर ऑन ईयर बेसिस पर लगभग दो सौ तैंतीस परसेंट का इंक्रीज है, लेकिन सिक्वेंशियल देखिए तो इसमें लगभग छियासठ परसेंट की कमी हुई है। पिछले क्वार्टर में नेट प्रॉफिट में इतनी बड़ी बढ़त की वजह है डेफर्ड टैक्स एसेट। आप देखिए पिछले क्वार्टर में इस कंपनी को लगभग पंचानवे करोड़ का डेफर्ड टैक्स एसेट था, इसीलिए प्रीवियस क्वार्टर में इस कंपनी का पैट काफ़ी बढ़कर आया था और ईयर ऑन ईयर बेसिस पर पैट में इतना इंक्रीज की वजह अदर इनकम ही है। क्वार्टर वन में अर्निंग पर शेयर नवासी पैसे है, जो प्रीवियस क्वार्टर में दो रुपये अस्सी पैसे था और प्रीवियस ईयर के क्यू वन में ये सत्ताईस पैसे था। क्वार्टर वन में कंसोलिडेटेड एबिटा मतलब earning before interest tax depreciation and amortisation इकतीस करोड़ है, जो प्रीवियस क्वार्टर में छत्तीस करोड़ था और प्रीवियस ईयर के क्यू वन में ये इकतालीस करोड़ था। तो एबिटा में ईयर ऑन ईयर बेसिस पर लगभग चौबीस परसेंट की कमी हुई है और सिक्वेंशियल भी देखें तो इसमें चौदह परसेंट की गिरावट ही हुई है।
और अगर हम लोग इस एबिटा के मार्जिन को देखें तो क्वार्टर वन में 11.3 परसेंट है, जो प्रीवियस क्वार्टर में 12.78 परसेंट था और प्रीवियस ईयर क्यू वन में 14.4 परसेंट था। तो एबिटा के मार्जिन में भी ईयर ऑन ईयर और सिक्वेंशियल दोनों ही बेसिस पर गिरावट ही हुई है। तो दोस्तों, हम लोगों ने देख लिया इस कंपनी का revenue from operations year on year और सिक्वेंशियल दोनों ही बेसिस पर गिरा है और इस कंपनी के एबिटा में भी ईयर ऑन ईयर और सिक्वेंशियल दोनों ही बेसिस पर गिरावट हुई है। लेकिन इस कंपनी के पैट में ईयर ऑन ईयर बेसिस पर आपको बढ़त दिख रही है अदर इनकम की वजह से। और इस कंपनी के मार्जिन में भी आप देखिए ईयर ऑन ईयर और सिक्वेंशियल दोनों ही बेसिस पर गिरावट ही है। तो मुझे इस कंपनी का रिजल्ट अच्छा नहीं लग रहा है। तो दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद।